हेलो फ्रेंड्स, एक और नई सरकारी नौकरी के साथ मैं शिवराज चौधरी आप सभी का आपके अपने चैनल YOHELP चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की जो वैकेंसी है वो बारहवीं पास कैंडिडेट्स के लिए है, ऑल इंडिया वैकेंसी है। अगर आप बारहवीं पास हैं तो देश में आप किसी भी जगह के रहने वाले सब लोग इसका एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं। आज की जो वैकेंसी है वो स्पेशल ब्रांच कांस्टेबल की जो है अलग अलग पोस्ट पर यहाँ पर वैकेंसी है। अच्छी बात यह है कि एक बम्पर भर्ती है, लगभग एक हज़ार पदों पर यहाँ पर भर्ती है। वैकेंसी की डिटेल यहाँ पर आप देख सकते हैं, अलग अलग कैटेगरी वाइज यहाँ पर सारी वैकेंसी दी गई है। टोटल एक हज़ार बारह अलग अलग सीट्स पर जो है यहाँ पर वैकेंसी जो है आई गई है। ये वो नोटिफिकेशन है जो कि सरकार की तरफ से जारी किया गया है इस भर्ती प्रक्रिया को पूरी करने के लिए। एज लिमिट यहाँ पर आपको दी गई है एक अगस्त 2018 तक आपकी आयु कम से कम 19 वर्ष होना चाहिए। मैक्सिमम एज लिमिट जनरल के लिए 25 वर्ष और जो ओबीसी वर्ग है उनके लिए 28 साल है, एससी एसटी के लिए 30 साल यहाँ पर एज लिमिट यहाँ पर जो आपको दी गई है। और आगे हम इस नोटिफिकेशन को मैं बढ़ाते जाता हूँ। अगर आपको ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है तो वेबसाइट की लिंक हमारी मिल जाएगी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर जाकर के इसका नोटिफिकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है। इस पर जो सिलेक्शन होगा आपका रिटन एग्जाम के माध्यम से सिलेक्शन होगा, साथ ही साथ फिजिकल टेस्ट भी यहाँ पर आपको दिया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और हम नोटिफिकेशन ये सिलेबस पूरा दिया गया है कि आपकी जो रिटन एग्जाम होगा उसमें क्या क्या पूछा जाएगा, ये सारे क्वेश्चन दिए गए हैं। ये पूरा नोटिफिकेशन हिंदी में आप आराम से पढ़ लीजिएगा। ये पूरा सिलेबस है जो कि आएगा आपको प्रश्न पत्र वन, प्रश्न पत्र टू, और ये आपकी जो है यहाँ पर शारीरिक दक्षता यानी कि आपकी जो फिजिकल मेजरमेंट है वो कितना क्या होना चाहिए, हाइट कितनी होना चाहिए, ये देख सकते हैं। हाइट आपकी जनरल के लिए 160 सेंटीमीटर होना चाहिए और जो चेस्ट का साइज़ है वो 81 सेंटीमीटर होना चाहिए, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और, और आगे हम बढ़ते हैं, यहाँ पर आपका जो फिजिकल टेस्ट होगा, यहाँ पर आपको दौड़ रहेगी, ऊंची कूद रहेगी, लंबी कूद, गोला फेंक, ठीक है। इस तरह से मैंने आपको फिजिकल टेस्ट बता दिया। बारहवीं पास इसमें जो है वो सिर्फ योग्यता रहेगी, ऑल इंडिया कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एक हज़ार अलग अलग पोस्ट पर इसमें जो है वो वैकेंसी आई है। दो इसमें जो है दो तरह के रिटर्न एग्जाम यहाँ पर जो है आपके लिए जाएंगे। मैं नोटिफिकेशन को आगे बढ़ाता जाता हूँ, जो जो इंपॉर्टेंट रहेगा मैं आपको बता दूंगा। एप्लीकेशन आपको ऑनलाइन करना पड़ेगा। फॉर्म की बात करें तो एप्लीकेशन फ़ीस आपको आठ सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ीस लगेगा और जो झारखंड के S C S T category के कैंडिडेट हैं उनके लिए दो सौ रुपये का यहाँ पर जो है एप्लीकेशन फ़ीस लगेगा। नोटिफिकेशन को और मैं यहाँ पर आगे बढ़ा देता हूँ कि क्या ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है, जो जो ज़रूरी इन्फॉर्मेशन होगी वो मैं आपको बता दूंगा। वीडियो को आप लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। लाइक करने से हमें एक्चुअली पता चलता है कि हमारे कौन से वीडियोस आपको ज़्यादा अच्छे लगते हैं। रिटन एग्जाम और फिजिकल टेस्ट के माध्यम से इस पर सिलेक्शन होगा। बारहवीं पास इसमें योग्यता है। झारखंड के बाहर के जितने भी रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उन सबको जनरल में काउंट किया जाएगा। ऑल इंडिया कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकता है। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि ये सिलेबस जो दिया गया है, यहाँ पर आप सिलेबस आसानी से जो है यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं कि क्या सिलेबस यहाँ पर जो है वो आया हुआ है। थोड़ा सा मैं यहाँ पर आपको जूम हो गया था, थोड़ा सा इसको यहाँ से बाहर करूँगा, ठीक है। ये क्वेश्चन पेपर था आपका, थोड़ा सा स्क्रॉल करके हम नीचे आते जाते हैं नोटिफिकेशन के, पूरा नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा अच्छे से। ऑफिशियल नोटिफिकेशन को आप लोग पढ़ लीजिएगा। और भी सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। ये आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट किस तरह का होना चाहिए उसका फॉर्मेट दिया गया है, ठीक है। और नीचे हम यहाँ पे आते हैं तो ये आपको जो है सिलेबस दिया गया है, जनजाति क्षेत्रीय भाषाओं का पाठ्यक्रम, ठीक है। हिंदी का सिलेबस यहाँ पर आपको जो है वो दिया गया है, पद्य साहित्य हिंदी का सिलेबस आप नीचे स्क्रॉल करते जाएंगे, ठीक है। ये सारा सिलेबस यहाँ पर आपको दिया गया है। इंग्लिश का सिलेबस यहाँ पर आपको दिया गया है, ये आपका इंग्लिश का सिलेबस है। Language, error correction, fill in the blanks, ये सारे क्वेश्चंस यहाँ पर आपके इससे पूछे जाएंगे। यहाँ पर उर्दू ग्रामर भी आएगी, यहाँ पर अलग अलग चीज़ें यहाँ पर आप देख सकते हैं। काफ़ी बड़ा सिलेबस यहाँ पर रखा गया है, तो इसमें आपको जो है तैयारी थोड़ी सी ज़्यादा करनी पड़ेगी क्योंकि आसान नहीं लग रहा है। संस्कृत भी यहाँ पर दी गई है, ठीक है। तो इस तरह से ये पूरा नोटिफिकेशन मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। अगर आप 12वीं पास है तो झारखंड एसएससी के अंतर्गत स्पेशल कांस्टेबल के इस रिक्रूटमेंट के लिए आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जरूर से भर दीजिएगा। सिर्फ 12वीं पास इसमें योग्यता है, रिटन एग्जाम और फिजिकल टेस्ट के माध्यम से इस पर आपका सिलेक्शन होगा। जॉब लोकेशन आपकी झारखंड रहेगी। ऑल इंडिया कैंडिडेट अगर आप 12वीं पास है तो इसका एप्लीकेशन फॉर्म आप भर सकते हैं। झारखंड एसएससी के अंतर्गत ये वैकेंसी है। और सैलरी यहाँ पर मैंने बताना भूल गया था, सैलरी बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ वाला पे स्केल, तो पच्चीस से तीस हज़ार हर महीने स्टार्टिंग आपकी सैलरी बनेगी। अगले वीडियो में मिलेंगे एक और नई सरकारी नौकरी के साथ। Thank you.